केरल के, कोची के, कला मसेरी में हुए धमाके में पचास से ज्यादा लोग घायल हो गए उन्हें सरकारी मेडिकल कॉलेज अस्पताल ले जाया गया दुर्भाग्य से उनमें से तीन की मौध हो गई दुखद ये विसफोट 29 अक्टूबर 2023 को जेवाज विटनेस की प्रात्ना सफा के दौरान हुआ था अश्चरेजनक कुछ चश्मदीदों का दावा है कि एक ही जगा पर कुछ ही मिंटों के अंतर पर तीन धमाके हुए थे विनाशकारी कलामसेरी पुलिस के मताबिक सुबर 9 बचे जब उन्हें सूचना मिली तो वे मौके पर पहुँचे और देखा कि लोग घायल अवस्ता में पड़े हुए है पुलिस के साथ साथ केरल आतंगवाद निरोधक दस्ता ATS भी जांच करने और बचावकारियों में मदद करने के लिए मौके पर पहुँचा टीवी दुरुशियों में चारों और बिनाशकारी आग और अराजकता दिखाई दे रही थी सूत्रों के मुताबिक विसफोटक एक टिफिन बॉक्स में रखा गया था ग्रुह मंत्री अमिद शा ने स्तिती का जायजा लेने के लिए केरल के मुख्य मंत्री पिनराई विजयन से फोन पर बात की मुख्य मंत्री विजयन ने कहा कि वह खुद स्तिती पर करीब से नजर रखे हैं और अपने आदिनोस्तों को से अपडेट ले रहे है रवीवार 29 अक्टोबर की शाम को एक व्यक्ती ने त्रिशुर पुलिस के सामने यह कहते हुए आत्मसमर्पन कर दिया कि वह विसफोर्ट के लिए जिम्मेदार है उसने स्वयच्छा से पुलिस के सामने आत्मसमर्पन कर दिया संगित सामगरी से भरा उसका बैग भी जब्द कर लिया गया है फिलाल उससे पूचताच की जा रही है उसकी पहचान 48 साल के डॉमनिक मार्टिन के तौर पर हुई है पुलिस की पूचताच जारी है इस पीच कर्णूर रेल्वे स्टेशन पर जब पुलिस को एक आदमी के बैग में विसफोर्ट से संबंदित संगीत वस्तुए मिली तो उस व्यक्ति को हिरासत में ले लिया गया पुलिस को डॉमनिक मार्टिन का एक फेस्बुक वीडियो पोस्ट मिला जिसमें उसने कहा है कि वह जेवाज विटनिस का हिस्सा था और उनके कुछ बहुत ही अचीब नियम है उसने कहा कि उनकी शिक्षाएं राश्ट्र विरोधी है और उनके नियम बहुत सक्त है डॉमनिक ने कई बार उन्हें सुधरने की कोशिश की और उनसे कहा कि वह जेवाज विटनिस का विश्वास करता है लेकिन किसी देश की आलोचना करने की कोई जरूत नहीं है हाला कि जिवास विटनेस के नेदाओं ने उनकी बातों को नजरनदास कर दिया इस बात से डॉमने काफी गुसा हो गया उसने इतना कदम उठा लिया ये बात उन्होंने अपने वाइरल हुए वीडियो में कही थी तमाकों के बाद दिल्ली और मुंबई में सुरक्षा बढ़ा दी गई है केरल ब्लास्ट मामले की जाँच की निगरानी 20 सदस्य पुलिस टीम करेगी विस्वोट स्थल पर दिल्ली से राष्ट्य शुरक्षा गार्ड एन एस जी की टीम भी पहुँची वे विस्वोट के कारणों की जाँच करेंगे बहुत से लोगों को लगता है कि जेवास विटनेस एक गलत और खतरनाक विचारधारा फैला रहा है और इसलिए इसे खतम कर देना चाहिए दिल्ली, मुंबई और कई अन्य शेहरों को हाई एलर्ट पर रखा गया है और ऐसे आयोजनों पर सुरक्षा बढ़ा दी गई है क्योंकि जेवास विटनेस के अन्य आयोजन को भी निशाना बनाया जा सकता है क्योंकि भी इसलिए बढ़ा गया है झाल झाल